इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों फ्रेंड्स के आप Redmi 9 मॉयलफोन में call waiting setting को आप कैसे उन कर सकते हैं मतलब आप जो है call waiting कैसे कर सकते हैं और इस से क्या होता है तो यह जानने के लिए आप इस वीडियो को सुरू से लाश्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरी यूट्यो चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोडिफिकेशन बेल को दबा कर ओल के option पर जरूर क्लिक करिएगा चलिए सुरू करते हैं इसके लिए आपको जाना है रेड्मी नाइन मॉयल फोन के सेटिंग में चलिए सेटिंग में चलते हैं फिर आपको आना है नीचे और नीचे आकर आपको यहाँ option मिल जाएगा apps का इस पर क्लिक करेंगे फिर आप यह system app setting पर क्लिक करेंगे फिर इसमें आपको call setting का option मिल जाएगा call setting पर क्लिक करेंगे इसमें आपको यह call waiting का option मिल जाएगा इस पर क्लिक करेंगे अब देखिए आपको जिस भी sim में call waiting करना है उस sim को आप select लेंगे कर और सेलेक्ट कर दिने वाद यहां कॉल वेटिंग का सेटिंग आ जाएगा अब दोस्तों कॉल वेटिंग ओन करने के लिए आप यहां पर क्लिक कर देंगे और फिर आप यह टर्न आउन पर क्लिक कर देंगे कॉल वेटिंग ओन हो जाएगा और देखे कॉल डिस्प्ले पर किसी दूसरे बेक्ति का call जो है सो कर जाएगा और आप चाहें तो उसके call को receive करके आप जो इससे बात कर सकते हैं लेकिन अगर आप इस सेटी को बंद रखते हैं तब दोस्तो क्या होता है कि अगर आप दूस्तो अपने नमबर से किसी से call पर बात करते हैं तो उसी टाइम अगर कोई दूसरा वेक्ति आपके आपके नमबर पर कॉल लगाएगा तो दोस्तों आपके नमबर पर जो है कॉल नहीं आपाएगा क्योंकि दोस्तों आप जो है अल्रेडी एक नमबर पर बात दोस्तों कर रहें लेकिन अगर आप इसे लिको आउन रखेंगे तो Redmi 9 के smartphone में call waiting को on कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करिएगा